हे वो सब गाइस, अनुज here और आज हम बात करने वाले हैं forms in HTML के बारे में कि किस तरीके से आप लोग यूजर से इनपुट ले सकते हो, फॉर्म कैसे भरवा सकते हो। हमने अभी तक ये बना लिया अपनी वेबसाइट के अंदर, जहां पर हमने लिंक्स वगैरह डाले थे लास्ट वीडियो के अंदर। बाय द वे ये हमारी Playlist है, अगर आप लोगों ने अभी तक इसको फॉलो नहीं किया हुआ, अभी तक आपने Bookmark नहीं कर रखा तो जाके Bookmark कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम HTML, CSS और Javascript के कंसेप्ट को बिगनर से लेकर एडवांस लेवल तक पढ़ रहे हैं और यहाँ पर हमारी डेली ही वीडियोज़ आ रही हैं, तो जाके सब्सक्राइब भी कर लेना हमारे चैनल को। अभी यहाँ पर हम ऐसा कुछ बना चुके हैं, ऐसा हमारा रेज्यूमे दिख रहा है। आई होप आप लोग भी मेरे साथ यहाँ पर रेज्यूमे बना रहे हो। जो जो लोग रेज्यूमे बना रहे हैं वो जाके कमेंट सेक्शन में मेंशन करें कि हाँ भैया मैं भी बना रहा हूँ आपके साथ, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे ऐसे हमने लिंक्स डाल दिए हैं। मैंने अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर लिंक नहीं डाले थे लास्ट वीडियो के अंदर, जबकि मैंने कहा था कि प्रोजेक्ट्स के अंदर लिंक डालने जरूरी होते हैं। मैंने हर जगह लिंक डाल दिया, प्रोजेक्ट्स के अंदर लिंक डालना मैं भूल गया, लेकिन वो भी हम डाल सकते हैं बड़े ही ईजिली, हमें पता है कैसे डालेंगे। हमें जैसे कि सपोज करो मैं एक में डाल के दिखाता हूँ, जैसे इथीरियम वोटिंग, इसका मैं लिंक कॉपी करूँगा और मैं डालूंगा इसको अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर। तो ये रहा हमारा इथीरियम वोटिंग, राइट। इसको हमें लिंक बनाना है, तो हमें पता है इसके लिए हमें करना है ए टैग और यहाँ पे वो लिंक पेस्ट कर देना है हमें, एंड then इस ए को एच थ्री के आगे लगा देना है इस तरीके से। और अगर हम अब वापस आएंगे तो यहाँ देख रहे हो अपने आप ही वो लिंक लग गया। तो इस तरीके से हमारे लिंक्स काम करते हैं। आज हम देखेंगे क्या कि आप यूजर से इनपुट कैसे ले सकते हो, forms कैसे भरवा सकते हो। forms इनपुट को काफ़ी बार लोग कॉम्प्लिकेट कर देते हैं, क्योंकि मैंने देखा ज़्यादातर लोग बहुत कॉम्प्लिकेटेड तरीके से फॉर्म इनपुट सिखा रहे होते हैं, तो इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता नहीं है कुछ। आज हम देखेंगे उसको बहुत ही ईजी तरीके से। मैंने यहाँ पर बाइफर्केट कर दिया किस तरीके से आपके forms के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स होते हैं और क्या क्या टाइप्स होते हैं। एक्चुअली इसके अंदर इतने सारे टाइप्स और इतने सारे एलिमेंट्स होते हैं कि लोग कंफ्यूज आते हैं कि हमें क्या ये भी याद करना है, ये भी याद करना है। तो मैं आपको बताऊंगा आज की वीडियो में कि आप लोग किस तरीके से एक्सपर्ट बन सकते हो forms के अंदर और ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत भी नहीं रहेगी, ठीक है। तो ये रहा हमारा स्लाइड्स जिसके अंदर हम बात करेंगे forms कैसे होते हैं। तो forms in H T M L, H T M L form is use to collect user input. The user input is most often sent to a server for processing. अब देखो जब forms की बात आती है तो वहाँ पर दो चीज़ें होती हैं, एक यूजर से इनपुट लेने वाला पार्ट और एक उस इनपुट को बैक एंड पे भेजने वाला पार्ट या सर्वर पर भेजने वाला पार्ट। हमारी वेबसाइट के अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक होता है फ्रंट एंड, एक होता है बैक एंड। फ्रंट एंड होता है यूजर का लुक एंड फील वाला पार्ट, जहाँ पर यूजर कुछ इंटरेक्ट कर सकता है वेबसाइट के साथ, जिसके बारे में यूजर को पता होता है। एक होता है बैक एंड वाला पार्ट कि आपने फॉर्म से इनपुट तो ले लिया लेकिन उस, उस इनपुट के साथ क्या कर रहे हो, एक वो वाला पार्ट होता है। वो हम समझ रहे होंगे जब हम Javascript की बात कर रहे होंगे, वो Javascript के अंदर बहुत ज़्यादा रेलिवेंट है। आज हम बस ये देखने वाले हैं किस तरीके से आप लोग इनपुट ले सकते हो, फॉर्म से आप लोगों ने इनपुट कैसे लिया, अब उस इनपुट के साथ हम क्या कर रहे हैं वो हम समझेंगे जब हम Javascript समझ रहे होंगे। आज सिर्फ इनपुट की बात करने वाले हैं। तो forms, हमारे पास एक फॉर्म नाम का एलिमेंट होता है, उसके अंदर ये चार एलिमेंट होते हैं, इनपुट, लेबल, सेलेक्ट और Text एरिया। एक एक करके हम इन चार को ही समझ रहे होंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं इनपुट की, उसके बाद धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहे होंगे। उसके लिए यहाँ पर एक फाइल बना लेते हैं, हम अलग फाइल बनाएंगे इसके लिए और उसका नाम हम रख देते हैं कॉन्टैक्ट डिटेल्स। और यहाँ पर हम कॉन्टैक्ट डिटेल्स लेने वाले हैं यूज़र से, यूज़र की सारी सारी इन्फॉर्मेशन ले रहे होंगे हम, वियर्ड वियर्ड इन्फॉर्मेशन भी ले रहे होंगे इस फॉर्म के अंदर, आप देखोगे तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स।
और यहाँ पर हम समझने वाले हैं किस तरीके से हम कॉन्टैक्ट डिटेल्स ले लेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मैं एक हेडर लगा देता हूँ जिससे पता चल जाए यूज़र को कि हाँ चल क्या रहा है। और सबसे पहले हम यूज़ करने वाले हैं form एलिमेंट को। ये form एलिमेंट होता है, इसी के अंदर आप सारे सारे इनपुट फील्ड डालते हो, जितनी भी चीज़ें आपको इनपुट लेनी है वो सारे सारे इस फॉर्म के अंदर आ रहे होंगे। इस फॉर्म को बनाने का फ़ायदा क्या है, इससे आप लोग अपना एक्शन डिफाइन कर सकते हो कि जैसे फॉर्म सबमिट होता है तो उसके बाद जितनी भी डिटेल्स आपने इस पूरे फॉर्म के अंदर ली हैं उनका क्या होना चाहिए। उसके लिए हमारे पास होता है ये एक्शन एट्रीब्यूट। अभी फिलहाल के लिए हम इस एक्शन एट्रीब्यूट को इग्नोर कर रहे हैं क्योंकि मैंने आपको बताया कि आपके फॉर्म के अंदर दो पार्ट होते हैं, एक फ्रंट एंड वाला पार्ट और एक होता है बैक एंड वाला पार्ट। एक्शन बताता है बेसिकली कि जैसे आपने इनपुट ले ली तो बैक एंड में क्या होना चाहिए, कहाँ भेजना चाहिए डेटा को। अभी फिलहाल के हम इस पार्ट को इग्नोर कर देते हैं। अभी हम देखते हैं फिलहाल कि आप लोग इनपुट कैसे ले सकते हो। तो उसके लिए मैंने आपको बताया था एक input element होता है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे इनपुट एंड then इनपुट के अंदर आपका होता है टाइप। तो बाय डिफॉल्ट इनपुट टाइप आपका Text होता है कि आप लोगों को Text इनपुट लेना है। और इसको हम यहाँ पर ओपन करते हैं, ओपन विद लाइव सर्वर। तो हमने यहाँ पर लाइव सर्वर वाली एक्सटेंशन डाल रखी है यार। आप सभी को मैं बोलूँगा ये लाइव सर्वर वाली एक्सटेंशन इंस्टॉल करने के लिए, जिससे कि आप लोगों को बार बार अपने वेबसाइट को रिलोड ना करना पड़े, ठीक है। तो ओपन विद लाइव सर्वर हम करेंगे यहाँ पे। और यहाँ पर देख रहे हो हमारी contact details dot H T M L खुल चुका है। ये हमारा एच वन टैग है और ये नीचे इनपुट का डब्बा भी आ गया जिसके अंदर हम Text इनपुट कर सकते हैं, कुछ भी कुछ भी डाल सकते हो आप, ठीक है। ये हमारी Text इनपुट होती है और बाय डिफॉल्ट इसका साइज होता है थर्टी कैरेक्टर्स का, ठीक है। बाय डिफॉल्ट थर्टी कैरेक्टर्स का होता है। इसके साइज वगैरह को छेड़ना है, इसके पैडिंग वगैरह बढ़ानी है, इसके अंदर स्टाइलिंग करनी है, वो सब हम देख रहे होंगे जब हम CSS पढ़ रहे होंगे। अभी फिलहाल हम बस बेसिक समझ रहे हैं कि कैसे आप लोग इनपुट ले सकते हो। लेकिन अभी आपको दिख रहा होगा कि ये कौन सा इनपुट फील्ड है, समझ नहीं आ रहा कि बंदे से नेम मांग रहे हो आप, सेकंड नेम मांग रहे हो, उसकी कोई और डिटेल मांग रहे हो, कुछ पता नहीं चल रहा। तो उसके लिए हम यहाँ पर एक चीज़ लिख सकते हैं कि योर नेम हेयर, ठीक है, इस तरीके से। तो आप यहाँ पर देखोगे योर नेम हेयर पहले लिखा रहा है, उसके बाद ये आ रहा है। मैंने योर नेम हेयर को कहीं पी टैग वगैरह के अंदर नहीं लिखा, मैंने बस ऐसे लिख दिया इसको फॉर्म के अंदर, ठीक है। तो ये भी अलाउड होता है आपके HTML के अंदर, आप कहीं भी कुछ भी लिख सकते हो, वो आपका नॉर्मल पैराग्राफ की तरह आता है। योर डमी Text, जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ तो ये डमी Text अपने आप ही मेरा बॉडी के अंदर आ जाएगा, देखो इस तरीके से, राइट। तो हाँ, हम ऐसा कर सकते हैं, लेकिन ये एक रिकमेंडेड प्रैक्टिस नहीं होती है और ये मैं आपको बिल्कुल नहीं सजेस्ट करूँगा कि हमें ऐसे ही करना चाहिए। हम यहाँ पर एक दूसरी चीज़ यूज़ करेंगे विच इज़ लेबल. आप चाहो तो इसको पूरे को पी टैग में डाल सकते हो। पी टैग को मैं डाल देते हैं इसको यहाँ से यहाँ तक। और अब हम देखेंगे तो आप देख रहे हो हमारा नाम यहाँ आ रहा है और अगली लाइन में ये इनपुट आ रहा है। तो ये क्यों हो रहा है? तो बेसिकली यहाँ पर दो चीज़ें होती है, एक कंसेप्ट होता है which is inline versus block element, ठीक है। हमारे कुछ एलिमेंट्स इनलाइन एलिमेंट होते हैं और कुछ एलिमेंट्स ब्लॉक एलिमेंट होते हैं। ब्लॉक एलिमेंट का मतलब वो होता है जो पूरी की पूरी लाइन को ब्लॉक कर लेते हैं। जैसे इस पैराग्राफ ने देखो पूरी की पूरी आगे तक लाइन को ब्लॉक कर रखा है। इसको अगर मैं यहाँ पर इंस्पेक्ट भी करूँगा ना तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से इसने पूरी लाइन को ब्लॉक कर रखा है। ये देख रहे हो, ये पूरा का पूरा पी है, ये एंड तक जा रहा है। वहीं पर जो इनपुट है वो हमारा एक इनलाइन एलिमेंट होता है, इसने पूरी की पूरी लाइन को ब्लॉक नहीं किया। देखो input element हमारा इतना ही है, वहीं पर पैराग्राफ एलिमेंट जो है वो बहुत लंबा पूरी की पूरी लाइन को ले ले रहा है। तो ये होता है आपका ब्लॉक एलिमेंट, ये होता है आपका इनलाइन एलिमेंट। तो अगर आप लोगों ने कोई ब्लॉक एलिमेंट लिखा है तो उसके बाद वाली सारी की सारी चीज़ वो ब्लॉक हो जाएगी और उसके बाद नीचे वाली लाइन में सारी चीज़ें आ रही होंगी। तो इसीलिए पी टैग लगाने से आप नीचे वाली लाइन में आ गए हो। अगर आपको इस चीज़ से बचना है तो हम यूज़ कर रहे होते हैं वहाँ पर एक label element. तो यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा एक label element, और label element के अंदर आप यहाँ बता सकते हो योर नेम हेयर, ठीक है, इस तरीके से। और अब इसे यहाँ देखते हैं तो यहाँ देख रहे हो हमारा उसी लाइन में आ रहा है, योर नेम हेयर आ गया और यहाँ पर हमारा ये आ गया। इस लेबल के बारे में और जानकारी अभी हम ले रहे होंगे इस वीडियो के अंदर। अभी इसके बारे में थोड़ा और डिटेल में जा रहे होंगे कि यहाँ पर ये फॉर एट्रीब्यूट क्या होता है और इसके अलावा कुछ और आईडी एट्रीब्यूट ये सब हम देख रहे होंगे, लेकिन अभी फिलहाल सिंपल रखते हुए आगे बढ़ते हैं। इसका नाम यहाँ पे कर देते हैं फर्स्ट नेम, ठीक है, और इसके बाद एक और लेके आते हैं same line copy paste and then यहाँ पे हम नाम रख देंगे इसका सेकंड नेम, ठीक है। तो यहाँ पे देखोगे आप, ये आपका फर्स्ट नेम हो गया, ये आपका सेकंड नेम हो गया। ये हमारी इस तरीके से एक ही लाइन में दोनों चीज़ें आ गई हैं क्योंकि ये पूरे के पूरे सारे के सारे इनलाइन एलिमेंट है, ठीक है। यहाँ पे हमने चार एलिमेंट यूज़ किया है, यहाँ पे आपको दो लाइन दिख रही है लेकिन ये आपके चार एलिमेंट्स हैं एक्चुअली। तो ये आपका नेम वाला हो गया और ये आपका सेकंड नेम वाला हो गया। इसके बाद अगली लाइन में आना है तो अगली लाइन में आने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं बी आर टैग का, लेकिन अगेन ये भी रिकमेंडेड प्रैक्टिस नहीं होती है। हमें यूज़ करना चाहिए CSS का इन सब चीज़ों को हैंडल करने के लिए। अभी फिलहाल के लिए हम यहाँ पे बी आर टैग यूज़ कर रहे हैं। एक्चुअली हम डिव टैग्स वगैरह एंड then flex box वगैरह ये सब लगा रहे होते हैं, लेकिन फिलहाल हम CSS के अंदर मूव नहीं कर रहे हैं। अभी हम देख रहे हैं किस तरीके से हमारे HTML काम करते हैं। लेकिन हमें लेबल और इनपुट समझ में आ रहा होगा। लेबल बेसिकली एक ऐसा टैग होता है जिसमें आप लोग लेबल डिफाइन करते हो कि ये इनपुट का लेबल क्या है, इनपुट का नाम क्या है बेसिकली। एंड देन इनपुट हमारा एक एम्प्टी एलिमेंट होता है, इसके अंदर कोई एंडिंग टैग नहीं होता है। तो इस input element के अंदर ही आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स लगा रहे होते हो। अब इन टाइप्स के बारे में जानते हैं कि करके सारे सारे टाइप्स को समझते हैं। तो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं और इन्हीं टाइप्स की वजह से आपकी इनपुट के अंदर डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनलिटीज आ रही होती हैं। यहाँ पर ये सारे टाइप्स रटने की जरूरत नहीं है, बट फिर भी अगर हम समझ लेंगे तो आ, हम गूगल पर नेट सर्च कर करके आराम से अपने forms को बना सकते हैं। तो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट है, यहाँ पे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में मैंने लिखे हुए हैं, button, checkbox, colour, date और भी बहुत सारे होते हैं, आपको दिख रहे होंगे, time, text, submit, search, reset, बहुत सारे होते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के। हम सभी को तो नहीं देख रहे होंगे, कुछ को देख रहे होंगे, जरा बात करते हैं कुछ की। तो जैसे हमने देख लिया अभी फिलहाल Text कैसे काम करता है, राइट। अगर हम नहीं डालेंगे ना, यहाँ पर टाइप नहीं डालेंगे तो बाय डिफॉल्ट उसका मतलब Text ही होता है। अगर मैंने यहाँ पर इसे ऐसे ही छोड़ दिया तो भी यहाँ पर कुछ चेंज नहीं होने वाला, ये अभी भी Text ही है, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट हमारा इनपुट टाइप Text ही होता है। अब ऐसा करते हैं कि एज मांगते हैं उससे, तो उसके लिए सबसे पहले बनाएंगे हम लेबल, और इस लेबल के अंदर लिखेंगे हम एज, एंड देन यहाँ पर एक आएगा इनपुट, इसका टाइप रख देंगे Number. तो इससे आप देखोगे हमारी जो एज है वो एक्चुअली एक Number टाइप की होती है, मतलब Number ही हो सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर आप देखोगे एज के अंदर सिर्फ Number आ रहे होंगे। अब यहाँ पर अगर आप ए बी सी डी डालेंगे ट्राई करोगे तो वो सब नहीं आएगा। अगर आप यहाँ पर Number लिखोगे तो Number आ जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे ये भी आ रहा है हमारे पास, जिससे हम नंबर्स को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, राइट। तो ये हमारे Number वाले फील्ड हो गए। इसके बाद हम नई लाइन में आएंगे। नई लाइन में आने के लिए अगेन हम बी आर टैग यूज़ कर रहे हैं सपोज करो आपको डेट ऑफ बर्थ चाहिए, तो डेट ऑफ बर्थ के लिए हम लिखेंगे label और यहाँ पे हम लिखेंगे डेट ऑफ बर्थ। और अगर आपको डेट ऑफ बर्थ इनपुट करनी है तो उसके लिए हमारे पास एक इनपुट टाइप होता है डेट, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे डेट और इसको हम चलाते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हो डेट ऑफ बर्थ के लिए डेट इनपुट टाइप आ रहा है। इस पर हम क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पर यूजर से सीधा का सीधा डेट इनपुट करा सकते हैं। तो पूरी की पूरी डेट यहाँ से हम इनपुट करा सकते हैं किसी भी डेट को इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ एक चीज़ तो समझ में आ रही है कि ये फॉर्म किसी काम का नहीं है क्योंकि एज भी मांग लिया and then date of birth भी मांग लिया, बट कोई नहीं, हमें समझ में आ रहा है कि कैसे हमारे इनपुट फील्ड काम करते हैं and then different different type के हमारे पास एट्रीब्यूट्स होते हैं। टाइप एट्रीब्यूट के बारे में अभी और चीज़ें देखते हैं कि किस किस टाइप के फील्ड और डल सकते हैं उसके अंदर। अगर आप लोगों को ईमेल डलवाना है तो ईमेल उसके लिए एक फील्ड होता है, तो हम लिखेंगे यहाँ पर label email and then input type के अंदर डाल देंगे ईमेल, ठीक है। तो यहाँ पर हम ईमेल डाल सकते हैं और at the rate Gmail dot com इस तरीके से। तो यहाँ पर हमारी ईमेल डल जाएगी। इसके अलावा हमारे पास एक होता है पासवर्ड। अगर आपको चाहिए password, label password and then input type password, तो इससे आप देखोगे कि ये पासवर्ड डाल सकता है आराम से, ठीक है। तो अनुज, ये ये कुछ भी कुछ भी मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, सारा सारा हमें हिडन फॉर्मेट में दिख रहा है क्योंकि ये पासवर्ड है एक्चुअली। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ सपोज करो वन से लेकर वन से लेकर नाइन एंड देन ज़ीरो, और इसको मैं अगर इंस्पेक्ट करता हूँ और इंस्पेक्ट करने के बाद अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर टाइप पासवर्ड है। और सिमिलरली आप यहाँ पर टाइप पासवर्ड को सीधा लिख सकते हो टेक्स्ट में, तो आपको वो सारा सारा पासवर्ड दिख जाएगा। तो इस तरीके से अगर कोई पासवर्ड लिख के चला जाए तो आप उसके पासवर्ड को ऐसे पता लगा सकते हो कि उसने क्या लिखा था, बट मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, <laughs> अब आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं कुछ और फील्ड्स की। इसको मैं हाइड कर देता हूँ और यहाँ पर ब्रेक लगा सकते हैं दो और। और अगला होता है हमारा Radio. Radio बेसिकली आपको अगर सिंगल चॉइस ऑप्शन देना है किसी को तो सिंगल चॉइस ऑप्शन हमारे पास ऑप्शन होता है विच इज़ Radio. तो उसके लिए हम यहाँ पर बनाएंगे पहले एक पी टैग और यहाँ पे बोलेंगे सपोज करो enter your T shirt size. और उसके बाद हम यहाँ पे बनाएंगे कुछ इनपुट्स। पहला इनपुट होगा हमारा label let's say small, और इसके बाद हम बनाएंगे एक इनपुट और इसका टाइप होगा Radio, और इसी को मैं कॉपी पेस्ट कर लूँगा तीन बार, small, medium and then large, इस तरीके से। तो आप यहाँ पर देखोगे कि हमारे पास स्मॉल, मीडियम, लार्ज आ गए हैं। अच्छा Radio, अच्छा मैंने Radio की जगह रेशो Radio लिख दिया, हाँ Radio लिख देते हैं यहाँ पे। तो अब ये आ गया और आप देख रहे हो ये Radio बटन्स भी आ गए हमारे पास। लेकिन आप यहाँ पर एक चीज़ नोटिस कर रहे होगे कि ये सारे के सारे क्लिक हो जा रहे हैं। हम चाह रहे थे कि ये सिंगल चॉइस ऑप्शन रहे, ये मल्टीपल चॉइस ऑप्शन की तरह ट्रीट ना करे इसको। तो अगर आपको ये चीज़ अचीव करनी है तो उसके लिए हम यूज़ कर रहे होते हैं एक दूसरे एट्रीब्यूट का विच इज़ नेम एट्रीब्यूट. तो इनपुट के अंदर हम डिफाइन कर सकते हैं नेम एट्रीब्यूट भी। तो name equals to let's say T shirt size, और इस नेम एट्रीब्यूट को ना हमें कॉपी करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि ये ही नेम है इस इनपुट का, ठीक है। तो जितनी भी इनपुट्स को हम चाहते हैं कि वो एक ग्रुप में आ जाए, उन सभी का नाम हमें एक ही रखना पड़ेगा। तो टी शर्ट साइज़ मैंने तीनों का नाम रख दिया है। अब मैं अगर स्मॉल पे क्लिक करूँगा एंड then मीडियम पे क्लिक करूँगा तो आप देख रहे हो स्मॉल वाला अपने आप ही डीसेलेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से ये काम करता है। इनको हम अलग अलग लाइन में भी लिखा जाते हैं बी आर लगा के। तो अभी आपको थोड़ा बेटर दिखाई देगा, small, medium and then large. इसको थोड़ा और बेटर करने के लिए लेबल्स को बाद में लिखना चाहिए आई थिंक, और इनपुट को पहले लिखना चाहिए, ठीक है। तो इनपुट लिखो, देन लेबल लिखो, इस तरीके से पहले इनपुट एंड देन लेबल, इसी तरीके से पहले इनपुट एंड देन लेबल. अब हम इसे चलाएंगे तो अब ये थोड़ा बेटर लग रहा है, राइट, स्मॉल, मीडियम, लार्ज, इस तरीके से काम कर रहा है। अब यहाँ पर आपको दिख रहा होगा बहुत देर से मैं एक चीज़ को इग्नोर कर रहा हूँ, which is this for attribute. इस फॉर एट्रीब्यूट का काम क्या है, तो अब जरा समझते हैं इसको, ठीक है। अब हम समझेंगे ना तो अब आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। अभी आप देख रहे हो मैं अगर स्मॉल पर क्लिक कर रहा हूँ, स्मॉल वाले Text पर क्लिक कर रहा हूँ, तो उससे स्मॉल वाला चेकबॉक्स मेरा भर नहीं रहा है। सिमिलरली मीडियम पर क्लिक करने पर ऐसा कुछ नहीं हो रहा, मीडियम नहीं भर रहा। तो इसी काम में आता है हमारा label element. Label element बहुत ही कमाल का होता है और इसके और भी डिफरेंट डिफरेंट यूज़ होते हैं, इसको जरा समझते हैं अच्छे से। तो label element के बारे में पूरी पूरी एक डिफरेंट स्लाइड है हमारे पास, यहाँ पर हम समझेंगे अच्छे से कि label tag defines a label for many form elements. The form attribute of the label tag should be equal to the ID attribute of the input element to bind them together. तो बाइंडिंग समझ रहे होंगे हम किस तरीके से आप लेबल को इनपुट के साथ बाइंड कर सकते हो। अभी हम दोनों को बस इंडिविजुअली लिख दे रहे हैं, लेकिन आप इन दोनों एलिमेंट्स को बाइंड कर सकते हो आपस में। उसको करने के लिए कुछ नहीं करना, फॉर एट्रीब्यूट होता है हमारे लेबल के अंदर और आईडी एट्रीब्यूट होता है हमारे इनपुट के अंदर, दोनों की वैल्यू सेम कर दोगे तो वो उस लेबल से वो इनपुट बाइंड हो जाएगा हमारा। यहाँ पर हमें एक चीज़ और याद रखनी कि हमारे पूरे HTML के अंदर आईडी रिपीट नहीं होनी चाहिए, आईडी हमेशा यूनिक होनी चाहिए, हर एक एलिमेंट की आईडी यूनिक होती है। इसके अलावा लिखा हुआ है the label element is useful for screen reader users because the screen reader will read out loud the label when the user focuses on input element. तो जैसे ही किसी भी input element पर फोकस किया तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग लेबल अपने आप ही रीड आउट लाउड हो जाएगा ऐसे यूजर्स के लिए जिनके जिन्होंने स्क्रीन रीडर को इनेबल कर रखा है। इसके अलावा लेबल हमें बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है जो मैं आपको बता भी रहा था कि label element also helps users who have difficulty clicking on very small regions such as radio button और check boxes because when the user clicks the text within the label element it toggles the radio button, ठीक है। तो ये आपको बहुत ज़्यादा कमाल का है, डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनलिटी दे रहा है। अगर आपको टॉगल भी कराना है Text पर क्लिक करके तो उसमें भी काम में आएगा। इसके अलावा स्क्रीन रीडर के टाइम पे भी अपने आप ही आ, बोलने लग जाएगा, ठीक है। जो भी Text लेबल के बीच में लिखा हुआ है वो अपने आप ही प्ले होने लग जाएगा। तो इसको जरा हम कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। तो हमने लेबल तो पहले से ही बना रखे हैं, हमें बस करना क्या है कि यहाँ पर हमें इनपुट के अंदर एक आईडी डिफाइन करनी है और इस आईडी का नाम हो सकता है लेट्स से स्मॉल, फॉर में हम डाल देंगे यही स्मॉल, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा इस तरीके से। तो अब आप देखोगे कि जब मैं स्मॉल वाले Text पे भी क्लिक कर रहा हूँ तो भी अपने आप स्मॉल सेलेक्ट हो जा रहा है। वहीं पे मैं मीडियम वाले Text पर क्लिक कर रहा हूँ तो कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि मैंने मीडियम के लिए कॉन्फ़िगर नहीं किया है। मीडियम के लिए मुझे यहीं पर क्लिक करना पड़ रहा है, लेकिन स्मॉल के लिए मैं स्मॉल Text पर क्लिक करके भी इसे कॉन्फ़िगर कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो यही चीज़ हम हर एक में कर देते हैं। तो I D equals to let's say medium इस तरीके से, एंड then यही मीडियम आ जाएगा हमारे फॉर के अंदर। तो इनपुट की आईडी के अंदर एंड then label के फॉर के अंदर सेम वैल्यू होनी चाहिए उन दोनों को आपस में बाइंड करने के लिए। सिमिलरली यहाँ पर भी आईडी एंड then इसके अंदर हम डाल देंगे लार्ज एंड then इसके भी अंदर यही डाल देंगे। तो आप देख रहे हो यहाँ पर एस कैपिटल है, यहाँ इसमें एस स्मॉल है, फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पर आप जो चीज़ लिखोगे वो तो बस डिस्प्ले होती है, ये आईडी लेकिन आपको हमेशा सेम रखनी है, ठीक है। ये तो बस दिखने वाला Text है, यहाँ पर कुछ भी रख सकते हो आप, स्मॉल साइज, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये आपका कंसिस्टेंट रहना चाहिए जो आईडी की वैल्यू है। तो अब हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इससे हमारा ये भी Radio बटन भी चेंज हो रहा है। यही सेम चीज़ अगर आपको बाकियों में भी कॉन्फ़िगर करनी है तो हम इजीली कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। जैसे अगर मैं ईमेल पर क्लिक करूँ यहाँ पर तो मेरा ये अपने आप ही हाईलाइट हो जाए। ये अगर मुझे करना है तो इसके लिए मुझे इस ईमेल को इस बॉक्स के साथ बाइंड करना पड़ेगा। तो मैं आऊँगा अपने ईमेल वाले पे, ये रहा हमारा ईमेल, और इसके फॉर के अंदर मैं लिख दूंगा ईमेल एंड then input की आईडी में डाल दूंगा ईमेल। ऑलराइट, तो इससे क्या होगा कि अब मैं ईमेल पर क्लिक करूँगा तो अपने आप ही ये हाईलाइट हो गया, ठीक है, फोकस में आ गया। तो इस तरीके से आप सारे के सारे लेबल डिफाइन कर लेना। मैंने यहाँ पर लेबल छोड़ दिया, लेकिन आपको बस करना क्या है, फॉर एट्रीब्यूट के अंदर डालना है वही चीज़ जो आप इनपुट की आईडी में डालोगे। अब आगे मूव करते हैं, कुछ और बी आर Text डाल देते हैं यहाँ पे, and then let's say colour input कराना है। तो कलर इनपुट कराने के लिए भी हमारे पास एक फील्ड होता है which is colour for colour, and then यहाँ पर हम डालेंगे योर फेवरेट कलर, और यहाँ पे हम इनपुट डालेंगे टाइप कलर, ठीक है, और इसकी आईडी डिफाइन कर देंगे कलर इस तरीके से। तो यहाँ पर देख रहे हो हमारे कलर के लिए एक पिकर आ गया, इस पर क्लिक करेंगे एंड then हम यहाँ पर कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अपने आप ही बाय डिफॉल्ट आ गया। ये जैसा दिख रहा है ये डिफरेंट डिफरेंट ब्राउजर पे डिपेंड करता है, किसी ब्राउजर में अलग तरीके से दिख रहा है, किसी ब्राउजर में अलग तरीके से दिखेगा, लेकिन आप ईजिली हर ब्राउजर के अंदर कलर तो पिक कर ही पाओगे। तो ये आपने कलर पिक कर लिया। इसके अलावा कुछ और input types भी देखते हैं। तो एक होता है हमारे पास रीसेट, तो उसकी हेल्प से आप लोग पूरे के पूरे फॉर्म को रीसेट कर सकते हो, एक बार में पूरा का पूरा फॉर्म रीसेट हो जाएगा। तो उसके लिए होता है हमारे पास इनपुट टाइप रीसेट, ठीक है। तो इसको हम ज़रा बस ऐसे लिख देते हैं। तो यहाँ पर देखो एक रीसेट बटन आ गया अपने यहाँ पे, और इस रीसेट बटन से पहले मैं पहले यहाँ पर एक बी आर्स लगा देता हूँ कुछ। तो आप देखोगे ये एक रीसेट बटन आ गया। इस रीसेट बटन पर क्लिक करते सारा सारा हमारा फॉर्म रीसेट हो जाएगा। सपोज करो मैंने फॉर्म के अंदर कुछ कुछ वैल्यू भर रखी है, ठीक है, और जैसे हम रीसेट पर क्लिक करेंगे ये पूरा का पूरा फॉर्म रीसेट हो जाएगा। तो ये इसके काम में आता है। इसके अलावा हमारे पास एक होता है इनपुट टाइप सबमिट, उससे हमारा फॉर्म सबमिट करने के काम में आता है। तो इनपुट टाइप यहाँ पर हम लिखेंगे सबमिट, तो इससे हमारा एक सबमिट बटन बन जाएगा। तो यहाँ पर देख रहे हो सबमिट बटन आ गया। ये सबमिट बटन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको जरा डिटेल में समझेंगे हम यहाँ पर। जब भी आप सबमिट बटन पर क्लिक करते हो तो पूरे के पूरे फॉर्म के अंदर जो भी फील्ड्स आपने भरे थे उनके ऊपर पहले तो वैलिडेशन होता है कि इसने सही फील्ड भरे हैं कि नहीं भरे हैं, और उसके बाद वो एक्शन परफॉर्म होता है जो कि आपने फॉर्म के अंदर एक्शन में डिफाइन कर रखा होता है। तो अभी फिलहाल हमने फॉर्म के अंदर एक्शन में कुछ भी डिफाइन नहीं कर रखा, तो फिलहाल क्या होगा कि हमारे इसी पेज को फॉर्म का रिस्पॉन्स थमा दिया जाएगा। लेकिन अगर हमने यहाँ पर डिफाइन कर रखी होती कोई फाइल, सपोज करो action dot H T M L, तो क्या होता कि ये सारा का सारा डेटा जाता हमारा उस फाइल के अंदर action dot H T M L के अंदर, ठीक है। और वहाँ पे उस फाइल डेटा के साथ हम कुछ कुछ कर सकते थे, लेकिन ये सब चीज़ अभी हमने नहीं की है। अभी हम देखेंगे लेकिन किस तरीके से आपका यहाँ पर यूआरएल चेंज होता है जैसे हम सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर मैं नाम वगैरह डालता हूँ, सेकंड नेम, देन यहाँ पर हमने एज डाली, देन यहाँ पर मैं कुछ भी रैंडम ईमेल डाल देता हूँ एंड देन पासवर्ड कुछ भी डाल दिया मैंने। आप देखोगे किस तरीके से वैलिडेशन हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। हमारे ईमेल का वैलिडेशन होगा। सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं तो ये कह रहा है कि this is not an valid email, तो यहाँ पर मैं एक वैलिड ईमेल डाल देना चाहिए, तो ये हमारा एक वैलिड ईमेल हो गया, ठीक है। उसके बाद मैं ज़रा सबमिट करता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पर कुछ कुछ चेंजेस हुए। तो पहले तो इसको हम ओके कर देते हैं एंड देन इसको नेवर कर देते हैं। तो यहाँ पर लिखा आ रहा है T shirt size equals to on, ठीक है। सिर्फ टी शर्ट साइज लिखा आ रहा है, बाकी फर्स्ट नेम सेकंड नेम में जो चीज़ें लिखी थी वो सब नहीं लिखी आई हैं। तो यहाँ पर आपको एक बहुत कमाल का और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ सीखने को मिलेगा विच इज़ वैल्यू, ठीक है, नेम एंड वैल्यू। तो वहाँ पर हम नेम और वैल्यू समझ रहे होंगे। एक्चुअली जो टी शर्ट साइज है ना, ये है नेम, और इसके बाद इक्वल के बाद जो भी लिखा ये है उसकी वैल्यू। तो हमने यहाँ पर नेम तो डिफाइन कर रखा है हर एक Radio बटन के लिए कि ये नेम क्या है इनका, तो नेम है टी शर्ट साइज, लेकिन वैल्यू हमने डिफाइन नहीं कर रखी, तो बाय डिफॉल्ट ऑन लिखा आ रहा है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पर कोई सा एक ऑन हो रखा था। तो अगर आपको इनकी वैल्यू भी डिफाइन कर दोगे तो यहाँ पर उसकी वैल्यू भी जारी होगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर हर एक इनपुट फील्ड की वैल्यू डिफाइन कर दूंगा, जैसे इसकी हो जाएगी स्मॉल, इसकी हो जाएगी मीडियम एंड देन इसकी हो जाएगी वैल्यू लार्ज, ठीक है। तो ये तो हो गया इनका नेम, ये नेम हमने पहले डिफाइन किया था, और ये हो गया इसका वैल्यू। नेम डिफाइन करने से एक फ़ायदा तो हमें ये हो गया था कि ये सारे के सारे Radio एक ही ग्रुप के अंदर आ गए थे। इसके अलावा एक और काम होगा कि हमें पता चल जाएगा कि ये नेम क्या है और वैल्यू क्या है सबमिट करते टाइम, कि किस नेम के कोरस्पॉन्डिंग क्या वैल्यू है। तो अब अगर हम यहाँ पर मीडियम पर क्लिक करते हैं, ठीक है, और बाकी चीज़ें मैं नहीं भरता फिलहाल, बस मैं सबमिट करता हूँ, तो आप देखोगे यहाँ पर लिखा रहा है T shirt size equals to medium. Similarly अगर मैं स्मॉल पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर लिखा रहा है T shirt size equals to small. तो हो क्या रहा है, जब मैंने स्मॉल पर क्लिक किया और फिर जब मैंने सबमिट किया तो ये पूरा का पूरा फॉर्म दोबारा से लोड होता है, ठीक है। ये इसका डिफॉल्ट बिहेवियर है एक्शन का कि ये अपने आप ही हमें इस पेज पर दोबारा लेके आता है, इस बार इस यूआरएल के साथ लेके आता है। तो आप इस यूआरएल के अंदर से इनपुट निकाल के और फिर कुछ कुछ काम कर सकते हो। वो सारा सारा हम देख रहे होंगे Javascript के अंदर। अभी फिलहाल बस हम समझ रहे हैं कि किस तरीके से इसका डिफॉल्ट बिहेवियर काम कर रहा है, ठीक है। तो इसी तरीके से आप लोग चाहो तो नेम और वैल्यू हर एक के अंदर डिफाइन कर सकते हो। तो फर्स्ट नेम के अंदर क्या नेम है, सेकंड नेम के अंदर क्या नेम है। जैसे यहाँ पर इस इनपुट के अंदर आते हैं और यहाँ पर हम नेम डिफाइन कर देते हैं इसका कि name equals to first name, ठीक है। ये हो जाएगा आपका सेकंड नेम इस तरीके से, ठीक है। और जैसे चला के देखते हैं, फिलहाल बस फर्स्ट और सेकंड नेम लिखा है मैंने। और अब मैं अगर यहाँ पर लिखूंगा अनुज एंड देन यहाँ लिखूंगा शर्मा, तो सबमिट करेंगे तो आप यहाँ पर देख रहे हो फर्स्ट नेम सेकंड नेम सब लिखा आ रहा है, ठीक है। तो फर्स्ट नेम अनुज है and second name equals to Sharma है। नेम एट्रीब्यूट आपको समझ में आ रहा होगा कितना इंपॉर्टेंट है।
ये आपका तभी काम में आता है जब आप सबमिट बटन पर क्लिक कर रहे होते हो और अपने फॉर्म के अंदर से वैल्यूज़ को रिट्रीव कर रहे होते हो। तो यूआरएल के अंदर सारी सारी वैल्यूज़ आ जाती हैं और आप नेम की हेल्प से ईजिली उन वैल्यूज़ को रिट्रीव कर सकते हो अपने यूआरएल में से। वो रिट्रीव कैसे करना है वो हम देख रहे होंगे जब हम Javascript पढ़ रहे होंगे, लेकिन आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से फॉर्म हमारा जा रहा है बनके। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा हमने बहुत सारे एट्रीब्यूट्स देख लिए, बहुत सारे टाइप्स देख लिए, बहुत सारे फील्ड्स देख लिए, लेकिन इन सब में कंफ्यूज नहीं होना। आगे बढ़ने से पहले एक बार मैं जरा सारे सारे रिवाइज कर लेता हूँ कि कितने एट्रीब्यूट्स हमने पढ़े थे। एट्रीब्यूट की वैल्यूज़ को रटने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अगर आपको चेक करना है कि मुझे Radio बटन बनाने हैं, क्या वैल्यू रहनी चाहिए, तो वो आप गूगल सर्च कर सकते हो, लेकिन सारे सारे एट्रीब्यूट्स का काम क्या है ये हमें पता होना चाहिए। तो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट एट्रीब्यूट होते हैं। सबसे पहले होता है हमारा आईडी एट्रीब्यूट। आईडी एट्रीब्यूट काम में आता है आपको एक HTML के अंदर एक एलिमेंट को एक पर्टिकुलर आईडी देने के। एक एलिमेंट की जो आईडी है वो दोबारा रिपीट नहीं करनी चाहिए, तो ये स्मॉल आईडी एक ही बार रहेगी, दोबारा रिपीट नहीं करनी चाहिए। अगला होता है हमारा नेम। ये काम में आता है जब आपने सबमिट बटन पर क्लिक किया। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद जो भी फील्ड जा रहा है, जो भी वैल्यू जा रही है, उसका नाम क्या होना चाहिए, तो वो यहाँ से डिफाइन होता है। वैल्यू आपको समझ में आ रहा होगा। वैल्यू बेसिकली वो वैल्यू होती है जो आपने इस इनपुट के लिए डिफाइन कर रखी है। तो इस इनपुट की वैल्यू मैंने स्मॉल बना रखी है, तो इस इनपुट के लिए वैल्यू होगी हमारी स्मॉल। एंड देन एक होता है हमारा टाइप। टाइप हमने देख ही लिया कि इनपुट हमारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप से बिहेव कर सकता है। तो ये टाइप एट्रीब्यूट होता है जो बताता है कि अभी फिलहाल ये किस टाइप का इनपुट है। बाय डिफॉल्ट ये हमारा Text इनपुट होता है। आप लोग चाहो तो वैल्यू को यहाँ भी डिफाइन कर सकते हो। जैसे अगर आप चाहते हो कि बाय डिफॉल्ट अगर कुछ भी ना लिखा हो तो क्या लिखा आना चाहिए, ठीक है। तो वैल्यू को सपोज करो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बनी, इस तरीके से। तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर बनी लिख के आएगा, ठीक है। यहाँ पर बनी लिख के आ रहा है, इसको हम हटा के कुछ और लिख सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे रिलोड करोगे तो बाय डिफॉल्ट इसके अंदर बनी ही लिख के आएगा। तो इसकी वैल्यू बनी है और सबमिट करोगे तो यहाँ पर फर्स्ट नेम बनी अपने आप चला जाएगा। तो इस तरीके से हमारे सारे एट्रीब्यूट होते हैं। और एक होता है हमारा फॉर एट्रीब्यूट। फॉर एट्रीब्यूट समझ में आ गया होगा आपको, लेबल और इनपुट को बाइंड करने काम में आता है कि जो भी आपके इनपुट की आईडी है वही आपके फॉर के अंदर वैल्यू होनी चाहिए। तो ये इससे क्या होगा, लेबल और इनपुट आपके बाइंड हो जाएंगे। तो यही होता है, इससे ज़्यादा हमें और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं होती है इसके अंदर कि क्या क्या टाइप होते हैं, ये सब हमें जानने की जरूरत ही नहीं है कि पासवर्ड टाइप क्या होता है, ईमेल टाइप क्या होता है। ये सब आप इजीली एक गूगल सर्च कर सकते हो कि अच्छा मुझे यहाँ पर एक आ, कलर पिकर बनाना है, तो कलर पिकर के लिए कौन सी आईडी होनी चाहिए। अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे सेलेक्ट एंड ऑप्शन की, और उसके बाद हम देख रहे होंगे Text एरिया एलिमेंट को। सेलेक्ट एंड ऑप्शन बेसिकली काम में आता है अगर आपको ड्रॉप डाउन इनपुट कराना है। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हो हमारे पास एक कार का ऑप्शन है कि आप कौन सी वाली कार चूज़ करना चाहते हो, और उसके अंदर आप चूज़ कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑप्शंस में से वॉल्वो, साब, फिएट और आउडी, इनमें से आप कुछ भी चूज़ कर सकते हो। तो इसके लिए हमारे पास होता है एक सेलेक्ट, ठीक है। तो ये रहा हमारा सेलेक्ट एलिमेंट। इसके अंदर आप डिफाइन कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस को कि आपके पास कितने ऑप्शंस हैं। तो सेलेक्ट तो बेसिकली डिफाइन करने का में आता है कि इसका नाम क्या है, राइट, इसका ओवरऑल इसका पेरेंट क्या है, एंड देन इसके अंदर जितने भी ऑप्शंस होंगे वो आपको अंदर ड्रॉप डाउन के अंदर दिखेंगे। तो अगर आपको इसी टाइप का कुछ बनाना है अपने लिए भी तो हम बना सकते हैं बड़े ईजिली। तो ऐसा करते हैं, कार वाला ही एग्जाम्पल बहुत अच्छा लग रहा है, कार वाली एग्जाम्पल को लेते हैं। तो उसके लिए पहले बनाएंगे हम लेबल, और यहाँ पर हम लिखेंगे लेबल फॉर कार्स, Choose a car, and then हम यहाँ पे बनाएंगे एक सेलेक्ट, और उस सेलेक्ट के अंदर हम डालेंगे ऑप्शंस। सपोज करो मैं यहाँ पे चार ऑप्शन डालना चाहता हूँ और सेलेक्ट का नाम होगा यहाँ पे कार, आईडी होगी हमारी यहाँ पे कार्स, एंड देन वैल्यू क्या क्या होंगी यहाँ पे, तो डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज होंगी हमारे पास। विचार पहली वैल्यू हो जाएगी let's say Volvo, and then option हो जाएगा हमारा वॉल्वो। दूसरी वैल्यू हो जाएगी हमारे पास साब, ऑप्शन हो जाएगा साब। तीसरी हो जाएगी हमारे पास फिएट, ऑप्शन हो जाएगा फिएट। चौथी हो जाएगी ऑडी और इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑडी, इस तरीके से। और इसको जरा चला के देखते हैं तो आप यहाँ पर देख रहे हो चूज़ अ कार आ रहा है। इसके बाद एक काम करते हैं, नीचे कुछ और ब्रेक लाइन लगा देते हैं जिससे कि थोड़ा और बेटर दिखाई दे हमें ये। और यहाँ पर हम अपनी कार चूज़ कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। साब चूज़ कर ली मैंने, सबमिट करूँगा तो यहाँ पर आप देख रहे हो कार इक्वल्स टू साब लिखा आ रहा है अपने आप ही। Car equals to Fiat choose करके सबमिट करेंगे तो यहाँ पे कार इक्वल्स टू फिएट लिखा आ रहा है। इसके अलावा आप यहाँ पर चूज अ कार पर भी क्लिक करोगे तो भी ये अपने आप ही फोकस में आ रहा है, आपको दिख रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर फॉर और आईडी को सेम बना रखा है। तो ये तो हो गया आपका सेलेक्ट। अब इसके बाद बात करते हैं Text एरिया की। तो Text एरिया काम में आता है बेसिकली जब आपको बहुत बड़ा Text भरवाना हो, जैसे कि सपोज करो अबाउट योर सेल्फ इस तरीके से, एंड देन यहाँ पे लिखेंगे टेल अस अबाउट योर सेल्फ। हमें चाहिए एक बहुत बड़ा Text एरिया, राइट। तो उसके लिए हमारे पास होता है Text एरिया इस तरीके से। इसका नाम हम डिफाइन कर देंगे कुछ भी, let's say about yourself. इसकी आईडी भी यही डिफाइन कर देते हैं अबाउट योर सेल्फ। इसके अंदर दो एट्रीब्यूट और होते हैं, एक होता है कॉल्स, एक होता है रोज। बाय डिफॉल्ट इसके अंदर कॉल्स तीस होता है और रोज दस होता है। इसका मतलब इसकी लाइंस तो दस हैं इसके अंदर और तीस कॉलम की जगह ये ले रहा है, ठीक है। तो ये तीस कॉलम की जगह ले रहा है और दस रोज़ की जगह ले रहा है बाय डिफॉल्ट। उसके बाद आप इसको जितना मर्जी लंबा चौड़ा कर सकते हो, वो आपके ऊपर है, आ, लेकिन आप चाहो तो इसको बाय डिफॉल्ट डिफाइन कर सकते हो कितना लंबा होना चाहिए, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि ये थोड़ा और बड़ा हो तो मैं यहाँ पर इसे बीस डिफाइन कर दूंगा, तो ये Text एरिया थोड़ा और बड़ा दिखाई देगा आपको इस तरीके से। अगर मैं चाहता हूँ कि ये ज़्यादा हो गया, छोटा करना है, तो इसको हम पाँच कर देंगे तो ये अब ये आपको थोड़ा और छोटा दिखाई देगा इस तरीके से। और अब यहाँ पे आप बहुत बड़ा Text लिख सकते हो आराम से, ठीक है। और जब हम सबमिट करेंगे इसे तो ये पूरा पूरा Text यहाँ पर हमारे यूआरएल में जाता हुआ हमें दिखाई देगा। तो आप लोगों को दिखा होगा कितना आसान था forms को बनाना। forms के अंदर लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज जाते हैं क्योंकि वो रटने लग जाते हैं डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को, लेकिन रटने की जरूरत है ही नहीं। हमें बेसिकली ध्यान रखना है क्या क्या एट्रीब्यूट होते हैं और क्या क्या एलिमेंट्स होते हैं। इसके अलावा उनके टाइप्स क्या होते हैं, क्या क्या उनकी डिफरेंट डिफरेंट एट्रीब्यूट के फील्ड्स होते हैं, वो सब रटने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। हमें समझ में आ गया, हम सिंपली गूगल सर्च कर सकते हैं। आपको समझ में आएगा किस तरीके से forms काम करते हैं। अगली वीडियो में हम देख रहे होंगे किस तरीके से आपके सीमेंटिक टैग्स काम करते हैं HTML के अंदर, तो वो हम देख रहे होंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।